बीते दस वर्सों से केंदर सरकार तेलंगना को विकास की नई उचायों पर ले जाने के लिए निरंतर काम कर रही है किसी अभियान के तहट आज मैं लगाता दूसरे दिन आप सब के बीच तेलंगना में हूँ कल आदिलाबाद से मैंने तेलंगना और देश के लिए करीब 56,000 करोड उपिया के डेवलेप्मेंट प्रोजेक्ट शुरू किया है आज मुझे संगारेडी से करीब 7,700 करोड उपिये की परियोजनाओं का लोकारपण और सिलानियास का अउसर मिला है इन में हाइवेच, रेलवेच और एरवेच से जुड़े आधुनिक इंफरस्टेक्टर के काम भी है इन में पेट्रोलियम से जुड़े प्रोजेक्ट भी है कल भी जिन विकास कारियों का लाप तेलंगना को मिला था वो उर्जा और परियावरन से लेकर इंफरास्ट्रक्टर तक अलग अलग शेत्रों से जुड़े थे मैं इसी भावना पर चलता हूँ राज्य के विकास से देश का विकास यही हमारे काम करने का तरीका है और इसी संकल्प के साथ केंद्र सरकार तेलंगना की भी सेवा कर रही है मैं आज इस अवसर पर आप सब को और सभी तेलंगना वास्यों को विकास के इन सारे कामों के लिए बहुत बहुत बदाई देता हूँ साथियों आज तेलंगना को एवियेशन सेक्टर में एक बहुत बड़ा उपहार मिला है हाइदराबाद के बेगम पेट एरपोर्ट पर सिविल एवियेशन जीसर्च और नेशन यानि कारों की स्थापनाटी गई है यह अपने तरह का देश का पहला एवियेशन सेंटर होगा जो ऐसे आधुनिक स्टैंडर्स पर बना है इस सेंटर से हाइदराबाद और तेलंगना को एक नई पहचान मिलेगी इससे तेलंगना की युवाओं के लिए एवियेशन सेक्टर में नई उडान के रास्ते खुलेंगे इससे देश में एवियेशन स्टार्टर्स को रिशर्ट और स्किल डेवलोप्मेंट के लिए एक पेठ्वम बिलेगा मजबुत धरातल मिलेगी आज धारत में जिस तरह एवियेशन सेक्टर नई रिकॉर्ड बना रहा है जिस तरह पिछले दस वर्सों में देश के एरपोर्ट के संग्या दो गुनी हुई है जिस तरह इस सेक्टर में रोजगार के नई अवसर बन रहे हैं इन सभी संभावनाओं के विस्तार में हाई रबाब का यह आधुनिक संस्तान एहम भूमी का नभाएगा साथियों आज 140 करोड देश्वासी विक्सित भारत के निर्माण के लिए संकल्प बद्द है और विक्सित भारत के लिए आधुनिक इंफ्रास्रक्टर का होना उतना ही जरूरी है इसलिए इस साल के बजेट में हमने इंफ्रास्रक्टर के लिए 11 लाग करोड रुप्य दिये है हमारा प्रयास है कि तेलंगना को इसका जादा से जादा लाब मिले आजिंदोर, हैदराबाद, एकनमिक कोरिडोर के एक महपपण हिस्से के रुप्य नेशनल हाइवे का विस्तार हुआ है कंडी, रामसन पलई, इस खंड को लोगों की सेवा के लिए समर्पित किया गया है इसी तरह मर्याल गुडा कोडार इस खंड का भी को भी पुरा किया गया है इसे तेलंगना और आंदप देश के बीश लोगों को आने जाने की सुविदा होगी इसे सिमेंट और कृषी से जुड़े उद्योगों को भी फाइदा होगा आ जहां संगा रेडी से मादिना गुडा को जोडने वाले नेशनल हाईवे के भी आधार सिला रखी गई है जब ये पूरा होगा तो तेलंगना, करनाटका और महराष्ट के बीच कनेक्टिविटी और बहतर हो जाएगी तेरा सो करोड की लागत वाले इस प्रोजेक्ट से पूरे छेत्र के आर्थिक विकास को गती मिलेगी साथियों, तेलंगना को दक्षीन भारत को गेटवे कहा जाता है पेलंगना में रेल सुविधाओं को बहतर बनाने के लिए इलेक्टिफिकेशन और दोहरी करन का काम भी तेज गती से हो रहा है सनकनगर, मौला अली रूट पर दोहरी करन और इलेक्टिफिकेशन के साथ छे नए स्टेशन भी बनाए गए है आज यहां से गट के सर लिंगम अपनली के बीच MMTS ट्रेइन सर्विस को भी हरी जंडी दिखाई गई है इसके सुरू होने से अब हाइदराबाद और सिकंदराबाद के कई और इलाके आपसका सेनेक्ट हो जाएंगे इसे दोनों सहरों के बीच ट्रेन यात्रियों को बहुत सुविदा होगी साथियों आज मुझे पारादी भाइदराबाद पाइपलाइन प्रोजेक को भी देश को समर्पित करने का सौभागी मेरा है इसके द्वारा कम खर्च में सुरक्षित तरीके से पैट्रोलियम उत्पादों को ले जाने की सुविदा मिलेगी इप प्रोजेक सस्टेनेबल डवलप्मेंट के हमारे संकर्प को मजबूती देगा आने वाले समय में विख्षित त्यलंगना से विख्षित भारत इस अभियान को हम और गति देगे साथो ये छोटा सा सरकारी कारकम यहां पूर्ण हो रहा है मैं अभी पास में ही जनता जनादन के बीच जाऊंगा वहाँ भी लोग बहुत कुछ इन विश्व में सुनना चाहते है मैं कुछ बाते विस्तार से वहाँ पर अभी दस मेंट के बाद जन सभा में रखूंगा लेकिन अभी के लिए इतना ही और आप सभी को मेरी दरब से बहुत बहुत सुपकार नाए धन्यवाद दक्षीन भारत मुखद्वारवीन कलेंगान अभुरुद्धि वल्ले देश अभुरुद्धि यकड़ीन राष्ण अभुरुद्धि चेनते राज्यों अभुरुद्धि के वंत्यों चेपिन गोरुणेलन प्रधान मंद्रिक्टि